नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। बाजार में दोस्तों हड़कंप मच गया। सत्रह एक सौ तीस के आसपास बाजार आकर ट्रेड कर रही है। जो बाजार कल सत्रह छः सौ को अप्रोच कर रही थी वो अभी सत्रह एक सौ को अप्रोच करती हुई दिखाई दे रही है। हर जगह से हम मजबूत होने के बावजूद भी आज इतनी बड़ी कमजोरी क्यों झेल रहे हैं? केवल एक कारण है न्यूज़ का। और देखिए, कितने भी पॉजिटिव केसेस हो जाएं, ठीक है, कितने भी पॉजिटिव केसेस आपके साथ बन रहे हों, लेकिन बाज़ार जब गिरना चाहेगी तो उसे एक न्यूज़ भयंकर तरीके से गिरा सकती है। नया कोविड का वेरिएंट आया, पूरी भारत सरकार अलर्ट हो गई, केंद्र, केंद्र ने राज्य सरकारों को सख्त निर्देश भी दिए, बहुत सारी बातें कही, ढेर सारे देशों में ट्रैवल करने के लिए भी रोक भी लगी। इस न्यूज़ ने GLOBAL MARKETS को तहस नहस किया, खासकर एशियन बाज़ारों को। अमेरिका से भी हमारे लिए नेगेटिव संकेत बन गए और देखते देखते सब कुछ कायाकल्प पलट गया। कल जो बाजार सत्रह छः सौ की तरफ भाग रही थी और बहुत सारी चीज़ों को पॉजिटिव कर दिया था बाजार ने, जैसे कि जिस हिसाब से हाँ होता है ना expiry to expiry shift roll over जिसको कहते हैं, शिफ्ट होते हैं पोजीशंस, वो भी हमारे लिए लगभग लगभग पॉजिटिव था। पुट कॉल रेशियो हमारे लिए पॉजिटिव था। ऑप्शन चेन एनालिसिस अगर आप डेटा रीड करते तो वो भी आपके लिए पॉजिटिव था। समझ रहे हैं, टेक्निकली हम बढ़िया क्लोजिंग दिए थे, पॉजिटिव था, ठीक है। टेक्निकली ग्लोबल मार्केट से हमारे लिए पॉजिटिव संकेत ही थे, थे ना। कल डाउ किस हिसाब से ट्रेड कर रहा था मैंने आपको कल की बाजार वाली वीडियो में दिखाया था, लेकिन उसके बावजूद बाजार ने हमको क्या करके दिखाया, धमाका, अपोजिट साइड। हर चीज़ पॉजिटिव होने के बावजूद बाजार एकदम अपोजिट करके दिखा सकती है आपको। आपकी तैयारी कितनी भी पुख्ता हो, बाजार एकदम उलट काम करने के लिए तैयार खड़ी है, कभी भी ये काम करके दिखा सकती है। तो आज हमको बाजार से एक सीख ज़रूर लेनी चाहिए कि हम इस बाजार में कुछ भी सीख लें, कुछ भी समझ लें, लेकिन बाजार कब पलट जाएगी, कब सिमरन पलट जाएगी हम नहीं जानते। तो इसके लिए क्या तैयारी हो सकती है रूल्स की। रूल्स जो भी आपने बना कर रखे हैं उनसे स्टिक कीजिए। सबके रूल्स यूनिक होते हैं, बेहतरीन होते हैं, लेकिन स्टिक करना सबके बस की बात नहीं होती है। इसीलिए कह रहा हूँ, निफ्टी भले सत्रह एक सौ पे आ गई, अचानक से आ गई, सत्रह छः सौ से आ गई, हम कुछ नहीं कर सकते इस केस में कि नया कोरोना आ जाएगा या नया वेरिएंट आ जाएगा, हड़कंप मचा देगा, पूरी पूरी बाजार में तहस नहस। मतलब आप देखिए स्टॉक्स को आपको दिखाऊंगा एनएसई की वेबसाइट पर, केवल फार्मा सेक्टर के स्टॉक्स पॉजिटिव हैं आई थिंक। हाँ ठीक है, एक मिनट, गेनर्स लूजर्स में देखिए Cipla, doctor Reddy, Divi's lab, ये सब ऊपर हैं। सिप्ला तो पाँच परसेंट ऊपर, डॉक्टर रेड्डी देखिए तीन परसेंट ऊपर, डिवीज लैब सवा परसेंट ऊपर। गिरावट में देखिए Tata Motors, Hindalco, Tata Steel, ONGC, Bajaj Finance, देख रहे हैं फार्मा सेक्टर पॉजिटिव है, metal sector, auto sector, finance sector भयंकर तरीके से गिरा है, भयंकर तरीके से, ठीक है। तेल का दाम देखिए हाँ, कम हुआ तो ओएनजीसी भी गिर गया, और ये हर जगह हाल है, चौतरफा बिकवाली हो रही है बाजार में, ठीक। तो ओवरऑल सिनारियो में ये जो गिरावट है, क्या इसको डाइजेस्ट कर सकते हैं हम, मतलब कि क्या बाजार फिर से एकदम पलटवार अचानक से कर सकती है?
ये थोड़ा सा ट्रिकी सवाल हो गया और बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं सर रिकवरी आ जाएगी ना। ध्यान से सुनना, न्यूज़ आई है और न्यूज़ के पीछे डब्ल्यू एच ओ कारण है और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कोई छोटी संस्था नहीं है। उसने बोला कि नया वेरिएंट आ गया है। अब अगर बाज़ार उस वेरिएंट को सीरियस ले रही है, इसका मतलब क्या है कि बाज़ार में जो मोमेंटम आया था वो ये सोच कर आया था अब चीज़ें नॉर्मल हो रही हैं, हम नॉर्मलेंसी की तरफ जा रहे हैं, सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। लेकिन अब बाज़ार को जब खतरा दिख रहा है तो बाज़ार गिरना चाह रही है और यहाँ से रिकवरी स्मॉल फेजेस में ही आ सकती है इतनी तेज़ी से, जैसे कि किसी दिन बाज़ार ढाई परसेंट, अब आज ढाई परसेंट गिरी है, कल ढाई परसेंट ऊपर नहीं जा पाएगी, ये मतलब बहुत लगभग नामुमकिन सा है। लेकिन अब इतना भी नामुमकिन नहीं जितना कल वो नामुमकिन था जो आज होके हम हमें दिखा रहा है। कल कोई मुझसे कहता कि बाज़ार भाई साहब 200 पॉइंट नीचे खुलेगी, उसके बाद फिर 200 पॉइंट नीचे जाएगी, तो मैं कहता क्या यार पागल बना रहे हो। लेकिन देखिए बाज़ार ने वो करके दिखाया ना, तो कुछ भी कभी भी हो सकता है। लेकिन चांसेस काफ़ी कम है, जैसे कि कल काफ़ी चांसेस कम थे, एकदम वाइस वर्सा हुआ ना। तैयारी आप बना कर रखिए क्या कि नीचे के लेवल पे स्टॉक्स खरीदोगे, ठीक है, जो अच्छे स्टॉक्स होंगे वो कम गिरेंगे, लेकिन जब बाज़ार चलेगी तो बाज़ार के साथ साथ तेज़ी से चलेंगे। ये आपको करके दिखाना है। तो बाज़ार क्यों क्रैश हुई, एक ही कारण है, उस कारण से कई कारण बन रहे हैं। जैसे कि सबसे बड़ा कारण तो यही कोविड वाला है, ठीक। ग्लोबल मार्केट्स हमारे लिए नेगेटिव संकेत बने, इसी के कारण बने, ठीक है। अब तेल का दाम कम हुआ तो हमारी कुछ कंपनियां गिरेंगी, ओएनजीसी वगैरह, इससे भी ग्लोबल मार्केट्स पे थोड़ा सा असर पड़ता है। अब ग्लोबल मार्केट से ही हमें संकेत लेना होता है, संकेत हमने नेगेटिव लिया, उसके बाद ओपनिंग हुई तो ओपनिंग हुई तो स्टॉप लॉसेस जाने लगे, स्टॉप लॉसेस जाने लगे तो बाज़ार और नीचे जाने लगी। अभी बाज़ार के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स आपके लिए मैं लेकर आया हूँ, थोड़ा सा नोट कर लीजिएगा। बाज़ार अभी सत्रह हज़ार पचासी, ये लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। सत्रह हज़ार से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इस लेवल की। अगर बाज़ार इसको तोड़ करके नीचे ट्रेड करने लगेगी, थोड़ा सा रूम दे दीजिएगा तीस पैंतीस पॉइंट का, तो आपको सत्रह हज़ार के लेवल पे बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं करना है फिर, ठीक। फिर बाज़ार सोलह आठ सौ तक गिर सकती है, थोड़ा ध्यान रखिएगा क्योंकि बाज़ार एग्जैक्टली वहीं पर खड़ी है, ठीक है, एग्जैक्टली वहीं पर खड़ी है जो मैंने आपको लेवल बताया है। पैनिक जैसी सिचुएशन अभी बाज़ार में बनकर बैठी है, देखिए बाज़ार वहीं पर आ चुकी है जो मैंने आपको लेवल बताया है। Let's hope for the best कि बाज़ार यहाँ से एक बार रिवर्सल ज़रूर दिखाए, भले ही चालीस पचास पॉइंट का ही, क्योंकि ज़रूरी है दोस्त, ज़रूरी है। बाज़ार मौके नहीं दिए आज लोगों को एग्जिट करने की, और इसीलिए स्टॉप लॉसेज जा रहे हैं और भयंकर तरीके से जा रहे हैं। आज टर्सन की लिस्टिंग भी थी तो देख लेते हैं लिस्टिंग उनकी कैसी हुई है, क्योंकि इस पर तो ध्यान ही नहीं गया। ये मतलब सोचिए, वाह, चार सौ का लो आठ सौ का हाई, नहीं नहीं ऐसा नहीं है। चलिए बढ़िया लिस्टिंग हुई है इनकी, बीस पच्चीस परसेंट ऊपर, एक मिनट देख लेते हैं। हाँ ठीक है, स्टॉक बीस परसेंट अपर सर्किट पे चल रहा है, है ना। हाँ चलिए जाने दीजिए, बीस परसेंट या पाँच परसेंट, बीस परसेंट वाला अपर सर्किट है। वाह कमाल है, बढ़िया है। टार्सन में अपर सर्किट लग गया है। सोचिए यही बाज़ार की अलग अलग डायमेंशन है। एक जगह बाज़ार में बिकवाली हावी है पूरे चौतरफा सेगमेंट में, और एक जगह टार्सन अपर सर्किट मार रहा है। होता है, होता है, देश में सब कुछ होता है। देखते हैं बाज़ार क्या करके दिखाती है। पैनिक सेलिंग हो रही है और मैं आपको अगर रोकूंगा, स्टॉक अच्छा लेकर बैठे होगे तो मत करना पैनिक सेलिंग। बाकी रूल्स पे आपको रहना है। रूल्स मैंने आपको कई सारी वीडियोज़ में समझाया भी है। बाज़ार की गिरावट का कारण आपको बता दिया। रिकवरी स्मॉल फेजेस में ही होगी, इतनी शार्प रिकवरी पॉसिबल नहीं है। Let's hope for the best की चीज़ हमारे फेवर में हो, इन्वेस्टर्स के फेवर में हो। अभी इतना ही, जल्दी मिलेंगे ढेर सारी अच्छी वाली वीडियोज़ में। नमस्कार।